नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News.
पिछले एक महीने से कड़ाके की ठंड का सामना कर रहे लोग मंगलवार को सर्दी से ठिठुर गए। मौसम विभाग यानी आईएमडी के मुताबिक मंगलवार को इस सीजन का सबसे सर्द दिन रहा। यह टेम्परेचर सामान्य तापमान से 10 से 12 डिग्री सेल्सियस कम रहा। इसी के साथ 25 January का दिन इस सीजन का सबसे ठंडा दिन बन गया। आने वाले दिनों में भी कड़ाके की ठंड जारी रहेगी। इसके साथ ही 26 January से यानी आज से रात के तापमान में भी गिरावट होगी। इसका मतलब लोगों को इस महीने के अंत तक कपा देने वाली सर्दी से राहत मिलने वाली नहीं है। बताते चलें कि जनवरी 2022 को पिछले बहत्तर साल में सबसे सर्द महीना बताया जा रहा है। मौसम विभाग यानी आईएमडी के मुताबिक इससे पहले जनवरी महीने में ऐसी कड़ाके की ठंड साल 1950 में पड़ी थी। उसके बाद से दिसंबर जनवरी में कपाने वाली सर्दी तो पड़ती रही है, लेकिन बीच बीच में धूप के अच्छे दर्शन हो जाने की वजह से लोगों को वह सर्दी इतनी ज्यादा महसूस नहीं हुई। मौसम विभाग का कहना है कि 26 और 27 January को पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, मध्य प्रदेश और उत्तरी राजस्थान में काफी ठंड रहेगी। यही नहीं, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाड़ा और गुजरात में भी अगले दो दिन में सर्दी बढ़ने के संकेत हैं। दिल्ली, पंजाब, हरियाणा और यूपी समेत पूरे उत्तर भारत में अगले चार से पांच दिन भीषण सर्दी रहने वाली है। इन राज्यों में रात और सुबह के वक्त घना कोहरा देखने को मिलेगा। इसके अलावा दिन में शीतलहर का असर भी रहेगा। मौसम विभाग का कहना है कि पश्चिमी विक्षोभ के चलते बीते दिनों बारिश और बर्फबारी हुई थी, इसी की वजह से सर्दी बढ़ी हुई है और आने वाले कुछ दिनों में इसका असर और बना रहेगा। यही नहीं, मौसम विभाग का अनुमान है कि बुधवार को जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान के अलावा हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में बारिश होगी। हालांकि उसके बाद अगले तीन दिनों तक मौसम साफ रहने की संभावना व्यक्त की जा रही है। यही नहीं, पूर्वी भारत कहे जाने वाले पश्चिम बंगाल, ओडिशा, झारखंड और बिहार में भी अगले दो दिन तक हल्की बारिश हो सकती है।